अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम everyday science ADP के लिए नेक्स्ट टॉपिक स्टडी करेंगे which is the universe. तो the universe में हम कई चीज़ें डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि कॉस्मोलॉजी क्या होती है, big bang theory क्या है और यूनिवर्स का फ्यूचर क्या है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि what is cosmology. Cosmology physical science की वो ब्रांच है जिसमें हम कायनात की नेचर को स्टडी करते हैं, इसके ओवरऑल स्ट्रक्चर को स्टडी करते हैं और कायनात की इब्तदा कैसे हुई थी ये चीज़ को स्टडी करते हैं। तो इसकी जो प्रॉपर डेफिनेशन है, the branch of physical science which deals with the nature of the universe, its overall structure and origin is called cosmology. तो कॉस्मोलॉजी के अकॉर्डिंग जो यूनिवर्स है उसकी जो प्रेजेंट कंडीशन है या जिस तरह वो मार्ज़ वजूद में आई उसको लेके दो तरह की थ्योरीज हैं। एक तो स्टेडी स्टेट थ्योरी है और एक एक्सपेंशन ऑफ यूनिवर्स है। कुछ साइंटिस्ट कहते हैं कि यूनिवर्स जो है वो इनफाइनाइट है, यानी कि इसकी कोई हद नहीं है, इतनी वसी है कि हम इसका आ, कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि ये कहाँ तक फैली हुई है। और वसी होने के साथ साथ, इन्फिनिट होने के साथ साथ ये अनचेंजिंग है, इसमें कोई तब्दीली नहीं है और ये एक ही जगह पे साकन है। जैसे ये इब्तदा में थी अब भी ये वैसी की वैसी ही है, स्टैटिक है, एक ही हालत में है। तो इस थ्योरी को हम स्टेडी स्टेट थ्योरी कहते हैं। जबकि एक साइंटिस्ट थे, अमेरिका के एस्ट्रोनॉमर थे एडविन हुबल, उन्होंने ये शो किया था कि जो कायनात में मौजूद कहकशाएँ हैं, कहकशाएँ कहते हैं सितारों के मजमुए को, वो बढ़ती जा रही हैं और उनके दरमियान जो जगह है, जो फासला है कहकशाओं के दरमियान, वो लगातार इंक्रीज कर रहा है। Which shows that the universe is continuously expanding. कायनात फैलती जा रही है, उसका जो साइज है, उसका हुजम है, उसकी जो वसअत है वो बढ़ती जा रही है। इस थ्योरी को एक्सपेंशन ऑफ the universe कहते हैं। तो इन दोनों थ्योरीज में से ये जो सेकंड वाली है इसको एक्सेप्ट किया जाता है, इसको ज़्यादातर इसके बारे में इसको ये काफ़ी मकबूल है ये वाली theory, expansion of universe as compare to steady state theory के। इसके अलावा नेक्स्ट हमने देखना है origin, the big bang theory. Student, science कहती है कि कायनात कैसे मार्ज़ वजूद में आई। उनके अकॉर्डिंग जो साइंटिस्ट हैं, आज से पंद्रह से बीस अरब साल पहले एक बहुत बड़ा एक्सप्लोजन हुआ जिसकी वजह से कायनात मार्ज़ वजूद में आई। उस एक्सप्लोजन से पहले कायनात का जितना भी मादा था या जो भी कायनात के अंदर चीज़ मौजूद थी वो एक नुक्ते पे मौजूद थी, और जैसे ही वो एक्सप्लोजन हुआ तो मादा या मैटर एक जगह से दूसरी जगह फैल गया। इस थ्योरी को big bang theory कहा जाता है।
और इससे पहले big bang theory से पहले आपको पता है कि यूनिवर्स तीन चीज़ों से मिलके बनी है, टाइम, स्पेस एंड मैटर। तो big bang theory से पहले there was no time, no space, no matter, लेकिन जैसे ही एक्सप्लोजन हुआ उसके बाद ये तीनों चीज़ें मार्ज़ वजूद में आई और ये तीनों चीज़ें कायनात का हिस्सा हैं। तो इस लेक्चर में हम ये भी देखेंगे कि big bang theory क्या है, इसको डिटेल से पढ़ेंगे। उसके अलावा हम कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट टॉपिक भी इसी में कवर कर लें, which is galaxies, कहकशाएँ। कहकशाएँ क्या होती हैं स्टूडेंट्स? तारों के झुंड को कहकशां बोलते हैं। शेप के लिहाज से चार तरह की कहकशाएं हैं, spiral, spherical, irregular and elliptical. तो हमारी जो गैलेक्सी है उसको मिल्की वे कहा जाता है, और हमारी मिल्की वे गैलेक्सी के जो सबसे नियरेस्ट गैलेक्सी है स्पाइरल शेप की वो एंड्रोमीडा गैलेक्सी है। इसके अलावा एक और टर्म है गैलेक्टिक आर्म्स। स्पाइरल गैलेक्सी की आर्म्स को गैलेक्टिक आर्म्स कहा जाता है। तो आज के लेक्चर में हमने ये सारी चीज़ें देखनी है। आप अपने साथ बुक खोल लें ताकि मैं आपको बता दूं कि आपने कहाँ कहाँ से, होप कि इसका जो मेन कॉन्सेप्ट है वो आपको समझ आ गया होगा। मैं आपको मटेरियल बता रही हूँ कि आपने कहाँ से लेके कहाँ तक या इसको कैसे आपने याद करना है। तो सबसे पहले ये देखें कॉस्मोलॉजी की डेफिनेशन, उसके बाद स्टेडी स्टेट थ्योरी, उसके बाद ये वाला जो कंसेप्ट है कि यूनिवर्स इज कंटिन्यूसली एक्सपेंडिंग, इसको मैं एक दफ़ा रीड कर देती हूँ। The branch of physical science which deals with the nature of the universe, its overall structure and origin is called cosmology. ठीक है, ये कॉस्मोलॉजी की डेफिनेशन हो गई। फिर वो कहते हैं कि सतारहवीं सदी तक ये समझा जाता था कि the universe was thought to be static, infinite and unchanging, कि कायनात की वुसअत है उसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते, ये लामहदूद है और स्टैटिक है, इसमें कोई तब्दीली नहीं हुई। This is called steady state theory. However, Edwin Hubble, an American astronomer, showed in 1920s, ये देखें 1920s में, उससे पहले नहीं, that the space between the galaxies is increasing, कि कहकशाओं के दरमियान जो फासला है वो बढ़ता जा रहा है, and the universe is therefore expanding like a balloon that is being inflated, कि कायनात का जो हुजम है वो बढ़ता जा रहा है कहकशाओं के दरमियान फासला बढ़ने की वजह से, बिल्कुल वैसे ही जिस तरह गुब्बारे में हवा भरते जाएं तो गुब्बारे का साइज बढ़ता जाता है। The known universe is finite and its edge lies at a distance of about 10 raised to power 21 kilometer. कि यूनिवर्स इनफाइनाइट नहीं है according to Edwin Hubble, it is finite. तो उसके बाद नेक्स्ट हम देखना है कि the origin, कि कायनात का जो मार्ज़ वजूद में ये कैसे आई, इसकी शुरुआत कैसे हुई। तो साइंस के अकॉर्डिंग बिग बैंग के ज़रिए एक एक्सप्लोजन जो हुआ था उसके ज़रिए कायनात मार्ज़ वजूद में आई। According to Big Bang theory the universe came into existence about 15 to 20 billion years ago. Billion अरब को कहते हैं, 15 से 20 अरब साल पहले। When a Cataclysmic explosion took place. एक तबाहकुन धमाका हुआ। The echo of this Big Bang can still be heard in the form of microwave radio signal from space. कि उसकी जो गूंज है वो आज तक आपको माइक्रोवेव सिग्नल, हवा में जो माइक्रोवेव सिग्नल्स हैं, रेडियो सिग्नल्स जो रेडियो वेव्स ट्रेवल करती हैं, उनके वजूद से आप उसको अंदाज़ा लगा सकते हैं उस धमाके की गूंज को। अभी भी ये स्पेस में उसकी गूंज मौजूद है। This is also called as the three K microwave background radiation, first detected by Arno Penzias and Robert Wilson, for which they were awarded the Nobel Prize. ठीक है, तो इसकी तस्दीक भी उन्होंने की आर्नो पेंजियास और रॉबर्ट विल्सन ने, अकॉर्डिंग टू देम कि वो जो धमाका हुआ था एक ज़ोरदार, जिसकी वजह से टाइम स्पेस मैटर बिखर गए और मार्ज़ वजूद में आई कायनात, तो उसकी वेरिफिकेशन वो कैसे करते हैं कि उस धमाके की गूंज जो है वो माइक्रोवेव रेडियो सिग्नल्स की फॉर्म में आज तक स्पेस में आपको फील होगी। Before the birth of our universe there was no time, no matter and no space. अब ये big bang theory से पहले कोई मैटर नहीं था, कोई स्पेस नहीं थी, कोई टाइम नहीं था। All the energy and matter of the future cosmos were concentrated in a single point of energy. एक नुक्ते में ही सब कुछ जमा था। All the forces were unified in this single point. इसी में तमाम फोर्सेस थी कायनात की, and were in perfect harmony. By some way this harmony was disturbed, कि वो एक बिल्कुल पुरसकून उसमें थी, कंसंट्रेटेड थी, लेकिन जैसे ही वो धमाका हुआ, this triggered a catastrophic explosion, filling our space with every particle of matter hurled away from every other particle, जिसकी वजह से तमाम मादा जो था वो बिखर गया। Thus, this is how our universe exploded into life and matter and space and time came into being. इस तरह वो बताते हैं कि कायनात मार्ज़ वजूद में आई। तो स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में मैं सिर्फ आपको big bang theory के बारे में बताऊंगी और कॉस्मोलॉजी और स्टेडी स्टेट थ्योरी और किस तरह यूनिवर्स एक्सपैंड हुई है। नेक्स्ट लेक्चर में हम गैलेक्सीज का पढ़ेंगे।